दोस्तों कैसे हैं आप सभी? सभी अच्छा कर रहे होंगे। मैं बताऊं, मैं भी बहुत अच्छा हूं। वीडियो अच्छा लगे तो CKD stock market news channel को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन बटन को प्रेस कर देना। चलिए शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, अभी मैं आपके सामने जिस आज शेयर की बात करने जा रहा हूँ, इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स आ चुके हैं। और क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स अगर आपके पास कोई शेयर है तो उसका बहुत जानना ज़रूरी है, क्योंकि ये पूरे साल का आ, पिछले अगर मैं साल की बात करूँ तो आ, पीछे अगर पास्ट में बात करूँगा तो टोटल एक साल का ये रिव्यू लेकर के आता है। अगर मैं फ्यूचर की बात करूँ तो ये डिस्क्राइब करने की कोशिश करता है कि फ्यूचर कैसा रहने वाला है। इस वजह से आपको क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स एटलीस्ट देखने ही चाहिए और CKD stock market news channel आपके लिए लाता रहता है ऐसी ही चीज़ें। RBL BANK के बारे में अगर मैं बात करूँ तो इसका मार्केट कैप देखो 9,701 करोड़ का इसका मार्केट कैप है। एक छोटी सी कंपनी है हालांकि ये। और करंट प्राइस की बात करेंगे एक सौ बासठ रुपये का है। हाई कंपनी ने 189 का लगाया है, लो कंपनी ने चौहत्तर का लगाया है। तो ऑलमोस्ट अगर पिछले एक साल की बात करूँ तो ये शेयर डबल हो चुका है। आने वाले समय में क्या डबल होगा उसी चीज़ की मैं बात कर लेता हूँ। स्टॉक के पीई की बात करेंगे तो 11 के पीई मल्टीपल पर है। बुक वैल्यू की बात करेंगे दो सौ दस रुपये का है, तो बुक वैल्यू से कंपनी बहुत सस्ते में मिल रही है और जो कि अच्छी चीज़ है। और ऐसा लगता भी है कि जैसे गवर्नमेंट की जिस तरीके से पॉलिसियाँ आ रही हैं उस हिसाब से इस बैंक को भी एक अच्छी मजबूती आने वाले समय में मिलेगी और हो सकता है ये शेयर प्राइस दो सौ दस के ऊपर जाता हुआ देखने को मिले। डिविडेंड कंपनी नहीं देती है अभी। और return on capital employ, return on equity की बात करेंगे तो अभी अभी फिलहाल कम है, काफ़ी कम है, five point seven zero percent and seven percent. Face value की बात करेंगे तो दस रुपये है, जो कि अच्छी चीज़ है इन्वेस्टर्स के लिए कि डेफिनेटली अगर ये शेयर प्राइस शेयर प्राइस आने वाले समय में और आगे गया तो डेफिनेटली यहाँ से इन्वेस्टर्स को यहाँ से इन्वेस्टर्स को स्प्लिट देखने को मिल सकता है। RBL BANK की मैं बात कर रहा था, देखिए banking company engaged in providing a wide range of banking and financial service including wholesale banking, retail banking, treasury operations and other banking related activities ये कंपनी करती है। इसी के साथ साथ अब अगर मैं चलूँ यहाँ से पीई मल्टीपल की अगर मैं बात करूँ तो देखिए H D F C bank का बीस का है, आई सी आई सी आई बैंक का अठारह है। कुछ लोग कंपेयर करने की कोशिश करते हैं कि आई सी आई सी आई बैंक उठाएं या RBL BANK उठाएं। देखिए अगर प्राइस वाइज सस्ता लेना है तो RBL BANK अच्छा है, पर अगर फंडामेंटल्स वाइज या आ, हर क्षेत्र में अगर स्ट्रॉन्ग लेना हो तो ऐसे टाइम पे आपको आई सी आई सी आई बैंक जाना चाहिए। पर आई सी आई सी आई बैंक में क्या होगा, रिटर्न ईजिली पाँच से छः साल में हो सकता है शेयर डबल हो, पर आरबीएल में वो कैपेबिलिटी है जो कि हो सकता है आने वाले दो साल में डबल हो जाए, कहो एक साल में भी डबल हो जाए। तो ये चीज़ रहती है थोड़ी सी। फिर भी किसी भी शेयर में इन्वेस्ट करने से पहले अपना खुद का डिसीजन स्वयं लिया करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि स्टॉक मार्केट में कल क्या हो किसने जाना। ठीक है, ज़िंदगी एक सफ़र है सुहाना। RBL BANK की बात करेंगे टेन पॉइंट नाइन नाइन का पी है और काफ़ी सस्ता भी है। अगर मैं अब अगर कंपनी के रिजल्ट्स की बात करूं तो चलिए रेवेन्यू की बात कर लेते हैं। दो हज़ार एक सौ छिहत्तर करोड़ का, दो हज़ार तीन सौ उनहत्तर एंड दो हज़ार चार सौ छियानवे करोड़ का रेवेन्यू बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। इंटरेस्ट इनकम देखो एक हज़ार एक सौ ग्यारह करोड़, एक हज़ार दो सौ बीस करोड़ एंड then एक हज़ार दो सौ।
करोड़। इंटरेस्ट इनकम भी बढ़ते हुए देखने को मिल रही है। अगर मैं खर्चों की बात करूंगा तो खर्चा देख लीजिए इनका एक हज़ार तीन सौ सत्तर करोड़, एक हज़ार चार सौ बयानवे करोड़, एक हज़ार पाँच सौ छब्बीस करोड़ का खर्चा भी कंपनी का बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। इसके साथ साथ अगर मैं नेट प्रॉफिट की बात करूं तो नेट प्रॉफिट देखो 201 करोड़ का, 202 करोड़ का, 209 करोड़ का एंड 271 करोड़ का। नेट प्रॉफिट इस साल काफ़ी ज़्यादा बढ़ता हुआ देखने को मिला क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। स्पेशली अगर मैं बात करूंगा एंड ईपीएस की बात करेंगे तो ईपीएस अगर मैं पिछले साल की बात करूं, आ, मतलब ये क्वार्टर छोड़ के अगर दिसंबर के पहले तक की बात करूंगा तो तीन के आसपास ईपीएस था, पर फिलहाल यहाँ पर 4.52 का पी ईपीएस चल रहा है, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। अगर मैं इसके नेट एनपीए की बात करूंगा, एनपीए वो खर्चा होता है जो कि कंपनी राइट ऑफ कर सकती है या कर देती है। एनपीएस अगर मैं नेट एनपीएस, जितना कम एनपीए होगा वो ज़्यादा अच्छा रहता है कंपनी के लिए। एनपीएस की बात करेंगे तो 1.18% का था, उसके बाद 1.10% का है। एनपीएस भी कंपनी धीरे धीरे कम कर रही है। अगर एनपीए वाइज देखेंगे तो जो जितनी टॉप की बैंक है उनमें काफ़ी ज़्यादा एनपीएस होते हैं और जितनी छोटी बैंकें होती है उनमें कम एनपीएस होते हैं। तो ये बैंक इस चीज़ का ख्याल रख रहा है कि मुझे आने वाले समय में एनपीएस को धीरे धीरे कम करना है, क्योंकि इससे एक प्रोडक्टिविटी बैंक की निकल के आती है। अब अगर मैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर मैं कंपनी के रेवेन्यू की बात करूं, आठ हज़ार तीन सौ उनतीस करोड़, आठ हज़ार एक सौ छिहत्तर करोड़, नौ हज़ार एक सौ तीस करोड़ रेवेन्यू बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। इंटरेस्ट की बात करेंगे चार हज़ार पाँच सौ इकतालीस, चार हज़ार एक सौ उनचास, जो कि मार्च 2022 में कम हो गया था ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। अगर मैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे मार्च 2023 की बात करें तो चार हज़ार छः सौ अठहत्तर करोड़ का इंटरेस्ट इनकम देखने को मिला। एक्सपेंस की बात करेंगे तो एक्सपेंस कुछ खास अगर मैं मार्च 2022 से मार्च 2023 को कंपेयर करूं, जहां तीन छः हज़ार तीन सौ अट्ठारह करोड़ के थे, वहीं आज पाँच हज़ार सात सौ साठ करोड़ के एक्सपेंस देखने को मिल रहे हैं। यहाँ से एक चीज़ अच्छी निकल के आती है कि देखिए रेवेन्यू बढ़ा, इंटरेस्ट इनकम बढ़ी, पर एक्सपेंस कंपनी ने पिछले साल के मुकाबले इस साल कम कर लिया। यही रीज़न है कि कंपनी का नेट प्रॉफिट की अगर मैं बात कर दूं यहाँ से तो नेट प्रॉफिट जहाँ पिछहत्तर करोड़ का लास्ट ईयर माइनस में था, आज फाइनली कंपनी ने डिक्लेयर किया है आठ सौ तिरासी करोड़ का positive net positive net profit, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। अब इसी के साथ साथ जहां पिछले साल ईपीएस नेगेटिव था, माइनस वन पॉइंट टू फाइव का था, वहीं चौदह का ईपीएस आ गया। तो डेफिनेटली इस बैंक में डेफिनेटली एक अच्छा कैपेबिलिटी रखता है कि अगले साल हो सकता है नेक्स्ट ईयर तक ये दो सौ दस को क्रॉस कर जाए, पर उससे पहले इसको क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी बीट करते हुए आगे बढ़ना पड़ेगा, ठीक है। इसी के साथ साथ अगर मैं अब इसके प्रमोटर्स की होल्डिंग्स की बात कर चलूँ यहाँ से, तो देखिए एफ आई आईज ने फिलहाल होल्डिंग्स यहाँ पे कम कर ली है। तो ये एफ आई आई से डरने वाला बात है नहीं, क्योंकि अगर मैं लास्ट एक ही दो हज़ार इक्कीस के बाद से बात करूँ तो एफ आई आईज इंडिया में लगातार धड़ाधड़ बेच रहे हैं। तो एफ आई आई जैसे ही डी आई आई बेचना स्टार्ट करेंगे, वापस से एफ आई आई खरीदना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो डी आई आई ने जिस तरीके से मैं कह रहा था आपसे कि डी आई आई ने काफ़ी माल उठाया है, पर डी आई आई ने भी इसको अगर मैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बात करूँ तो नेट में डी आई आई ने भी बेचा है इस साल।
फाइनली पर जिसने बेचा है और उनमें से किसने किसने खरीद लिया, पब्लिक और गवर्नमेंट ने स्टेक उठा लिया है। गवर्नमेंट का स्टेक आ गया है पॉइंट फोर टू परसेंट का एंड पब्लिक का स्टेक है इसमें पचपन पॉइंट वन फोर का। तो ये दिखता है कि पब्लिक को इस कंपनी के ऊपर ट्रस्ट है और न केवल ट्रस्ट है बल्कि पब्लिक ने सबसे ज़्यादा स्टेक होल्ड करके रखा हुआ है। यहीं से मैं थोड़ा सा कंसर्न हो जाता है कि पब्लिक जहाँ ज़्यादा स्टेक ओन कर लेती है वहाँ थोड़ा सा इन्वेस्टर्स को डरना चाहिए, क्योंकि ऐसे शेयरों में जो जंप होता है वो स्लो देखने को मिल सकता है, क्योंकि जनरली वही शेयर भागेंगे जिनमें पब्लिक का स्टेक कम होता है। ये चीज़ आप शॉर्ट शेयरों में हो या small cap, large cap, mid cap share हो, ये हर जगह देखने को मिलता है ये चीज़, क्योंकि जो चीज़ मार्केट में सबको पता होती है मार्केट में वो चीज़ नहीं होती है। मार्केट में जो किसी को नहीं पता होगी वही चीज़ होती है। तो इस चीज़ का आप ख्याल रखेंगे। होप्स हो कि आपके पास भी एक अपनी स्ट्रेटजी होगी। मेरे मित्रों, अगर मैं क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स की बात करूँ, RBL BANK के शानदार रिजल्ट रहे हैं। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे रिजल्ट्स ने बीट करा है। नेट प्रॉफिट और ईपीएस दोनों देख सकते हैं आप। बुक वैल्यू से कंपनी सस्ती मिल रही है जो कि अच्छी चीज़ है। और प्रमो अगर होल्डिंग्स की बात करेंगे तो सबके पास अच्छी सी होल्डिंग्स है इसके पास। और ये चार परसेंट जो एफ आई आई बेच के गए हैं, एफ आई आई वापस से अगर आते हुए देखने को मिले तो डेफिनेटली ये शेयर प्राइस आने वाले समय में और अच्छा रिटर्न दे सकता है। फिर भी किसी भी शेयर में इन्वेस्ट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर संपर्क कर लेना मेरे मित्रों। और जो ये वीडियो मैं लाता हूँ ये कोई रिकमेंडेशन कभी नहीं होता, ये केवल एक एजुकेशन पर्पज़ से होता है। मेरे मित्रों, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को शेयर कर लेना। कल फिर आपके साथ मिलेंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ख्याल रखना आप, आप सभी लोग अपना।